असलों वेल्कुम पेक टो मैं चैनल मैं हूँ सही दैसमा और आप देखें सही दैसमा का चैनल कैसी है आप साब उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगी और मैं भी ठीक वाला हुँ दिल्ला अच्छा जी जो मेरी चैनल पर नू है उनको मैं बनूंगी कि वह जल्दी से जाएं मेरी चैनल को सब्सक्राब कीजिगा बेल आइकन को प्रस कीजिगा ताकि मेरी हार आने वाली वीडि़ आप तक आदिल ओके थेंक्यू एंड यह बहुत अच्छी बात है कि सही दैसमा आप आप लोगों के साथ इतनी अच्छी रेमिडिस शेयर करती है अब आपको बता है यह आने वाली है तो क्यों आप लोग अगर अब भी तक को रेमिडी अपलाई नहीं की तो चाहिए मेरी और भी वीडियोस है रेमिडीस है उनको भी देखिए और अपलाई कीजिगा कीजिग आप लोगों के साथ एक और अच्छी सी रेमिडिस रेमिडिस करने चाहरे हूं अबाउट स्किन वाइपनिंग एंड ग्लोइंग कैसे बनाएंगे हम अपने स्किन को ग्लोइंग कैसे लाएंगे एंड स्किन वाइट कैसे होगी तो वह मैं आपको इस वीडियो में आपके घर में चीजे मज़ूद होती हैं तो उसी से आप बनाएंगे और लगाएंगे कोई इतना हर्चा नहीं आता जो आप मेंगे मेंगे प्रोडुस लेते हैं बाहर से उससे अच्छा मेरी होम रेविडियो से तो या अभी मैं आपको बताते हूं कि हमें क्या चाहें तो हम यहां पर चाहें राइस फ्लोर अगर राइस फ्लोर नहीं है तो आप राइस को आप बीस सकते हैं इसको ग्रेंड का सकते हैं इसको इसका तन आप आठा बना से ठीक है और अगर आपके घरों में मजूद है राइस फ्लोर तो बहुत अच्छी बात है क्या कि मेनत नहीं कर हमें पूछते ही कैसे करने कैसे अपलाइ करने में सब कुछ दिक भी देती हुं डिसकोंशन बस में इन बता भी देती हैं हम लोगिस सामने बैठ कर भी लगाती हूं अपलाइबी करते हूं तो आप लोगों समझ आनी चाहिए अब यह अच्छा दूद चाहिए हमें इसमें हम कच्छा दूद एड करेंगे अज पूरी अपनी बाडी को स्किन पॉलिशिंग करनी है इसमें और एड करेंगे बट ज्यादा नहीं थोड़ा सा ही एड करेंगे दें मिक्स कब करेंगे कि हमें बिल्कुल ऐसा ही चाहिए ज्यादा मिल्क एड नहीं करना है ऐसा ही अच्छ झार के लाइक अज़र थाई हे इस सकती है यह बहुत अच्छा है इसको अच्छे मिक्स करना है तो इससे ज्यादा और कुछ नहीं चाहिए तो अपनी स्कीन को पॉलिशिंग किया करें ताके वाइट हो ग्लू लाएब आपकी स्कीन के ओपर ठीक है ग्लू लाएब तो ऐसे देखे हो गया है और इसको हम अपलाई करेंगे मैं अपने फेस क्यूब को लगाकर अपलाई करती हो अपने पूरी बॉडी के उपर इसको पॉलिशिंग करनी है लगा कर ठीक है अच्छे से रबिंग करना है यह एक्स्ट्रा मैंने आप लोगों को बताया है कि पूरी बॉडी के लिए ठीक है तो हम अब इसको लगाएंगे अच्छी से आपको पता नहीं है कि मिल्क में कित अच्छी मेरी वीडियो आपको अच्छी से पहले लगाएंगे ठीक हो गया मेरी कप्ड़े घंदे हो रहे हैं ठीक हो गया अब कर वाद कि आप लोगों के लिए तो यह भी हम कर सकते हैं नो इशू तो मैं तो कहते हैं जल्दी से इसको अपलाएं करें अलगाएं यह से पहले पहले ताकि आपके स्किन भी ग्रो करें और वाइट होच जाएंगे आप लोग इसको हमने स्किन पॉलिशिंग करने थे ठीक है लगा कर हमने इसको यूं करना है आपको मैं बता नहीं सकती जो मिल्क राइस फ्लोर है बहुंत ही मेजिकल इंगिरिजिस हैं थीक हैं तो आप इसको वन वीक में चार दफाँ प्लाइब करें थीक हैं चार या तीन दफ़ आप लाइक कर सकते हैं तो आपका कोई ज्यादा टाइम लगना नहीं है इसको अच्छे से अपने skin polishing करना है फूरी body पर अपने लगा कर करना है तो आपने इसको like 13 minutes ठीक है और 30 minutes आपने इसको लगाना है यू करना है अपनी skin को बहुत अपने मतलब नर्म हाथों से के साथ ऐसी अपनी करना है अपने अपने आम हैंस की उपर लगाना है ठीक है और ऐसे ही करेंगे मतलब हर जगा आपने पूरी body की उपर लगाना है इसको अच्छे से हमने 30 minutes के लिए अपने ऐसे रॉब करेंगे अच्छे से ठीक है जो ड्यक स्कीन होती है आपकी वो बहुत मतलब आपका जो प्रॉब्लम है सौफ हो जागा ठीक है आपकी जो पिंपल है पिग्मेंडेशन का मसला है इस तरह के ना ब्लेक हैट्स बोबिर मुह हो जाएंगे तो आप इसको अपलाई के या करें वान वीक में फोर ताइम्स ठीक है फोर ताइम आप इसको लगाएं तो या तो मैं अभी जा रही हूँ देखें सॉई मैं गॉड़ देखें मैंने इसको यह स्किन पॉलिशिंग हम का रहे है ना देखें कितनी वो डेट स्किन जो गंदी जो भी स्किन के अंदर जम्मा होता है ना यह देखें आपने यू ऐसे करने है हार मतलब सर्फ फेस की उपर नहीं हार बॉड़ी की उपर आपने टाइम लगाना है टाइम निकालना ही ठीक है इन ऐसे ही अपने अपने स्किन की पॉलिशिंग करने है थो थो जोर से भी करना पड़ता है ना की अभी मैं प्लेन वाटर से वाश करके आती हूं ओ मैं गॉड़ी देखें मेरी स्किन कितनी मतलब एक दफा मैंने यह अप्लाई किया ठीक है वैसे मैं हमेशा अप्लाई करती रहती हूं इसलिए मैं थोड़ी सी गोरी लाग रही होंगी आप इसको अगर रेगुली उसकरे आप अप्लाई करेंगे ना दिन आप अमेजिंग सा रेजल पाएंगी आप इसको अपने इसको रेगुलर यूस करना है ठीक है एंड यह एक दफा भी अप्लाई करेंगे तो आपको इसका पता चाल जाएगा अंदाज हो जाएगे इस रेमेडी ठीक है मिल्क एंड राइस अप्लाई करेंगे तो यह थी परी आज की वीडियो और भी मैंने लास्ट टाइम मैंने राइस लोर की वीडियो डाली होई थी ठीक है वो भी बहुत अच्छी है सबने लाइक है तो अगर में यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक की जीग और शेविजिग की अपनी फैमिली के साथ थेंक यू सो मच मैं आप लोगों सी अब मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में तो तब तक के लिए अलाफ़ास